नमस्ते मित्रों, हम बात करेंगे ब्रह्मवैवर्त पुराण के गजब गपोड़ों के बारे में। एक महत्वपूर्ण गपोड़ा आपके सामने प्रस्तुत है ब्रह्मवैवर्त पुराण गणपति खंड अध्याय नंबर चौदह है, कार्तिकेय के जन्म का वर्णन। श्री नारायण ऋषि कहते हैं, उसी सभा में देवता, गंधर्व, मुनिगण विष्णु का महोत्सव देखकर हर्षित हो गए। तभी वहां भगवती दुर्गा ने तनिक हास्य के साथ देव सभा में प्रणत होकर देवदेव ईश्वर विष्णु से कहा। देवी पार्वती कहती, हे प्रभु, आप समस्त जगत के रक्षक हैं, मैं जगत से पृथक नहीं हूँ। हे प्रभु, आपने मेरे स्वामी के अमोघ वीर्य की रक्षा नहीं किया। आपकी ही प्रेरणा से आकर देवगण ने तथा ब्रह्मा ने मेरा रति कार्य भंग कर दिया तथा स्वामी का वीर्य धरती पर पतित हो गया। उसने उसका, किसने उसका हरण किया? सभी देवता सादर उसको खोजे। आप जैसे राजा के रहते यहाँ अराजकता कहाँ तक उचित है? पार्वती का वचन सुनकर वहाँ जगदीश्वर हंसने लगे। तब वहाँ स्थित देवगण तथा मुनियों ने विष्णु से कहा। श्री विष्णु कहते हैं, हे देवगण, आपने पार्वती का कथन सुना, अब मेरी बातें सुने। शिव के अमोघ वीर्य को किसने हरण किया? उसे शीघ्र सभा में लाए, अन्यथा उसे उचित दंड मिलेगा। ऐसा राजा किस काम का जो सम्यक शासन स्थापित नहीं करता तथा प्रजा को कष्ट होने पर पक्षपात करता है। विष्णु का यह कथन सुनकर सभी लोगों ने आपस में समालोचन किया और पार्वती के कथन से भयभीत होकर भगवान के समक्ष क्रमशः कहने लगे। ब्रह्मा कहे, ब्रह्मा ने बोला, ब्रह्मा, ब्रह्मोवाच, ब्रह्मा कहते हैं, जिस किसी ने भी वह वीर्य छिपाया वह भारतवर्ष में इस पुण्य क्षेत्र में पुण्य दिन में भी पुण्य कार्य से वंचित ही रहे। महादेव बोले, महादेव कहते, जिसने मेरा वीर्य छिपाया वह पुण्य भूमि भारत में आपकी सेवा पूजा से वंचित रहे। यम उवाच, यम देवता कहते हैं, जिस व्यक्ति ने वह वीर्य चुराया वह इह लोक और शरणागत रक्षा तथा एकादशी व्रत से वंचित रहे। इंद्रदेव कहते हैं, हे पाप मोचन देव, जिस व्यक्ति ने वह वीर्य छिपाया उसका जगत से पुण्य कर्म जनित यश लुप्त हो जाए। वरुण देवता कहते हैं, जिसने भी महादेव के वीर्य का हरण किया वह भारतवर्ष की भारतवर्ष की जगह अन्य वर्ष में शूद्र का यज्ञ करने वाला ब्राह्मण की पत्नी के गर्भ से उत्पन्न हुआ। कुबेर कहते हैं, जिसने भी शिव वीर्य हरण किया वह धरोहर का हरण करने वाला विश्वासघाती मित्र हत्यारा सत्यनाशक व कृतघ्न हो जाए। ईशान देव कहते हैं, जिस व्यक्ति ने वह वीर यह वीर्य छिपाया वह भारतवर्ष में पर द्रव्य हरण करने वाला पक्षघाती गुरुद्रोही होकर जन्म ग्रहण करे। रुद्रगण कहते, जिसने भी वीर्य हरण किया वे भारत में मिथ्यावादी परस्त्री हारी तथा सर्व गुरु निंदक होकर जन्म ग्रहण करें। कामदेव कहते, जिसने भी शिव वीर्य ग्रहण किया वह प्रतिज्ञा भंग जनित पापी का पातक का, भंग जनित पातक का भागी हो। स्वर्ग विद्या अश्विनी कुमार द्वय कहते हैं, जिसने भी शिव वीर्य हरण किया, वे माता पिता गुरु स्त्री पुत्र के पालन पोषण से रहित हो जाए। सभी देवता कहते, जिसने भी शिव वीर्य हरण किया, वह झूठी गवाही देने वाला पुत्र रहित होकर भारत में दरिद्र रहे। देवपत्नी गण कहती हैं, किसी नारी, यदि किसी नारी ने शिव वीर्य ग्रहण किया, वह नारी पति निंदाकारी पुरुष पर पुरुषगामी बंधु रहित हो जाए। गपोड़े तो भरपूर भरे पड़े हैं, जबरदस्त मजे मारते हैं। हे मुनिवर, देवता तथा देवीगण ने यह कथन सुनकर जगतकर्ता त्रैलोक्य के शासन विष्णु ने सर्वकर्म साक्षी धर्म चंद्र सूर्य अग्नि वायु जल उभय संध्या दिव्या व रात्रि से कहा। श्री विष्णु कहते, भगवान जगत गुरु महादेव के अमोघ वीर्य को हरण यदि देवतागण ने नहीं किया तो किसने किया? आप लोग तो विश्व के सभी कर्म के साक्षी हैं। उस वीर्य का हरण क्या आप लोगों ने किया और उसके साथ क्या हो गया, आप लोग कहिए। धर्मदेव कहते हैं, जब शंकर ने क्रोधित होकर रति क्रिया का त्याग कर दिया तो सैया से उठे तो उनका वीर्य पृथ्वी तल पर स्खलित हो गया, पृथ्वी तल पर गिरा, यह मैं जानता हूँ। क्षति पृथ्वी कहती, हे ब्राह्मण, मैं अबला हूँ, उस गुरु भार युक्त वीर्य को धारण नहीं कर सकी, मैंने उसे अग्नि में छोड़ दिया, मेरा अपराध क्षमा करिए। अग्निदेव कहते हैं, जगन्नाथ, मैं उस वीर्य का भार उठाने में असक्षम हो गया, मैंने उसे सरगंडों में फेंक दिया। दुर्बल के लिए यश और पुरुष कुछ भी नहीं। वायुदेव कहते हैं, हे विष्णु, सरगंडों पर जब वीर्य गिरा तब वह तत्काल बालक हो गया। सूर्यदेव कहते हैं, रुदनरत बालक को देखकर जब मैं अस्ताचल गया तब वह बालक स्वर्ण रेखा नदी तट पर विराजित था। चंद्रदेव कहते हैं, उस रोते बालक को बद्रिकाश्रम में समागत कृतिकाओं में गोद लिया। जलदेव कहते हैं, अब ऐसे बालक पैदा हो गए, कितना खतरनाक विज्ञान भरा पड़ा है। <laughs> ऐसे हुए थे कार्तिकेय जी का जन्म। भरपूर विज्ञान भरा पड़ा है। आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद जी।